के जीएफ चेप्टर टू के आइटम सॉंग के रिलीस को लेकर किया जा रहा है इतना बड़ा प्लान जैसा कि हम सब ने देखा कि साउट की फिल्म के जीएफ चेप्टर टू का ट्रेलर काफिश शांदार तरीके से रिलीस किया गया ट्रेलर को रिलीस करने से पहले बैंगलूरू में एक इवेंट रखा गया था जहां यश, श्रीनिदी शेटी, रविन अटंडन और संजेई दज जैसे कलाकार देखने को मिले थे लेकिन अब केजीएफ चेप्टर टू से एक खास और जबदर्स खबर जानने को मिली है और यह खबर है केजीएफ चेप्टर टू के आइटम सौंग को लेकर दोस्तो जिस तरह से बैंगलूरू में ट्रेलर के लिए इवेंट और्गनाइजेशन किया गया उसी तरीके से इस बार भी स्पेशियल एटम सौंग के लिए भी एक इवेंट रखा गया है और यह कई और नहीं बलकि मुंबई में ही होने वाला है जहां यह श्रीनी दिशेटी संजैदत और रवीना टंडन सहीद पूरी टीम देखने को मिलेगी जब ट्रेलर को रिलीज किया जाना था उस वक्ट ट्रेलर को लेकर बैंगलूरू में रखे गए इवेंट को काफी जबड़ दस तरीके से और अर्गनाइस किया गया था और अब इसी तरीके से एक शानदार और मज़िदार इवेंट मुंबई में भी होगा जहां केजी एफ चेप्टर टू फिल्म के आइटम सौंग को प्रमोट किया जाएगा अब आप सोच सकते हो कि फिल्म के आइटम सौंग को लेकर इतना प्रमोशन हो रहा है तो या फिल्म आकिर कैसी होने वाली है वैसे हमें आपको बताने कि यह जरूरत नहीं है क्योंकि यह पूरा भारत जानता है कि केजी एफ चेप्टर टू लोगों के लिए कितने माइने रखती है क्योंकि दरशक इस फिल्म के लिए लंबे वक्त से इंविजार कर रहे है तब जाकर अब फिल्म रिलीज होने वाली है आप सब की एकसाइटमेंट 14 एप्रील को पूरी होने वाली है क्योंकि यह फिल्म थियाटरों में रिलीज हो जाएगी लेकिन उससे पहले फिल्म से रिलीज होने जा रहे है आइटम सॉंग के लिए दर्शक काफी एक्सेटिड है तो आपका क्या कहना है आइटम सॉंग को लेकर अपने प्रतिक्रिया हमें कमेंट में ज़रूर बता है वरकिंविध यश और वीजे सहर और प्रशांत मुझे वापस मेरी चाली साल पहले मुझे ले गया था जैसे के हम लोग जब इंट्रड्यूस होए थे और वो जो जर्णी थी और लाजए देन राइफ एड़ोगों अच्छन ओरिएंटेड आक्टर्स तो आमिन आइट प्रशांत में आइट सेम आइट सो गुड़ टू प्ले अधीरा